हेलो बच्चों, इस वीडियो के अंदर हम The milkmans cow chapter पढ़ेंगे। The milkman cow was in a bad mood. It sat in the middle of the road and refused to move. Refuse, बच्चों रिफ्यूज़ करना मतलब मना कर देना। रोड हम कहते हैं सड़क को। तो यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि एक मिल्क मैन था, तो उसकी जो काव थी ना, मतलब जो उसकी जो गाय थी, उसका मूड बहुत ज़्यादा ख़राब था। उसका मूड इतना ज़्यादा ख़राब था कि वो सड़क के बीच में जाके बैठ गई और वहाँ से हटने के लिए वो तैयार नहीं हो रही थी। सेट, सेट हम कहते हैं बैठ जाने को। मिडल, मिडल मतलब बीच में। The milkman begged the cow to get up. The children are waiting for their milk to help them grow strong. Please get up, he pleaded. Beg, beg का मतलब होता है किसी चीज़ को मांगना। प्लीड, तो बच्चों प्लीड का भी मतलब यही होता है कि किसी से कुछ मांगना। तो वो जो मिल्क मैन था ना, वो अपनी गाय के सामने हाथ जोड़ के उससे कहने लगा कि प्लीज़ तुम यहाँ से हट जाओ, बच्चे जो हैं वो अपने दूध का इंतज़ार कर रहे हैं, बच्चों को दूध पीना है और उन्हें स्ट्रॉन्ग बनना है। तो बच्चों हमें ना मिल्क पीने से क्या मिलती है, एनर्जी मिलती है और हम स्ट्रॉन्ग बनते हैं, हमारी बोन्स स्ट्रॉन्ग होती हैं, तो इसलिए हमें मिल्क डेली पीना चाहिए। तो वो जो मिल्क मैन था वो अपनी गाय के सामने बहुत हाथ जोड़ने लगा, उसे बहुत प्लीज़ प्लीज़ करने लगा कि तुम यहाँ से हट जाओ, यहाँ से उठ जाओ, ताकि बच्चों को दूध मिल जाए, वो स्ट्रॉन्ग बन जाए। तो वो उससे ना बहुत ज़्यादा प्लीज़ कर रहा था। He pulled and tugged and prayed. Pulled मतलब खींचना, टग बच्चों टग मतलब कि किसी चीज़ को बहुत ज़्यादा से मतलब जल्दी से एकदम खींच लेना। प्रेड मतलब वही प्रार्थना करना या फिर किसी मतलब कुछ प्लीज़ करना, किसी चीज़ को मांगना, ये सब, ठीक है। तो जो मिल्क मैन था वो अपनी गाय को खूब ज़ोर ज़ोर से खींचने लगा और उससे प्रे करने लगा, मतलब उससे वो प्लीज़ प्लीज़ कह रहा था बार बार कि तुम हट जाओ यहाँ से, और बहुत तेज़ से वो मतलब अपनी पूरी कोशिश कर रहा था उसको वहाँ से हटाने की, लेकिन उसकी जो काव थी वो वहाँ से हट ही नहीं रही थी। But the cow wasn't going anywhere that day. Along came a policeman, his buttons and buckles gleaming bright. Buckle, तो बच्चों जो मतलब पुलिसमैन होते हैं ना, उनकी जो बेल्ट होती है उसको हम बकल कहते हैं। तो यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि अब एक पुलिसमैन आया जिसकी जो बेल्ट थी वो बहुत ज़्यादा चमक रही थी। ग्लीमिंग करना मतलब चमकना। तो पुलिसमैन की जो बेल्ट थी वो बहुत ज़्यादा चमक रही थी और पुलिसमैन की जो यूनिफॉर्म थी उसके ऊपर जो बटन्स वगैरह लगे हुए थे वो भी बहुत ज़्यादा चमक रहे थे। Humph, he said, twirling his long mustache, I will show you how to do it right. Twirl करना, तो बच्चों ट्विल मतलब होता है कि किसी चीज़ को मोड़ना।
तो जो पुलिस मैन था उसने अपनी मुस्टैच मतलब मूछों को कहते हैं, तो उसने अपनी मूछों को मोड़ते हुए बोला कि अब तुम मुझे देखो कि मैं तुम्हारी गाय को कैसे हटाता हूँ, मैं जैसे हटाऊँगा ना वही एकदम सही तरीका है। वो मिल्क मैन से कहते हैं कि अब तुम मुझे देखना कि मैं इसको कैसे हटाता हूँ। The policeman and the milkman pulled and tugged and prayed, but the cow wasn't going anywhere that day. अब क्या हुआ कि जो पुलिसमैन था और जो मिल्कमैन था ये दोनों मिलके जो काव थी उसको खींचने लगे जोर लगा के और उससे कहने लगे प्लीज़ हट जाओ यहाँ से, लेकिन जो गाय थी वो वहाँ से हट ही नहीं रही थी। Along came a grocer with bags of potatoes and peas. He said, I will move this cow with the greatest of ease. Ease मतलब आसान, मतलब आसानी को कहते हैं या फिर आसान चीज़ को। तो क्या हुआ, अब एक ग्रॉसर आया मतलब सब्ज़ी बेचने वाला आया, ठीक है, उसके पास क्या थे, पोटैटोज़ के और पीस के बैग्स थे। उसने बोला कि ये जो तुम्हारी गाय है ना इसको मैं बहुत ज़्यादा आसानी से यहाँ से हटा सकता हूँ, तुम मुझे देखना कि मैं कैसे हटाता हूँ। The grocer, the policeman and the milkman pulled and tugged and prayed. अब क्या हुआ, अब ये तीनों लोग मिलके खींचने लगे, लेकिन गाय तब भी नहीं हटी वहाँ से। But the cow wasn't going up anywhere that day. Along came a wrestler, his muscles gleaming in the sun. He said, I have the strength of ten horses, so this should be fun. The wrestler, the grocer, the policeman and the milkman pulled and tugged and prayed. अब क्या हुआ कि एक रेसलर आ गया। तो रेसलर बच्चों हम कहते हैं किसको, पहलवान को, मतलब जो लोग कुश्ती वगैरह लड़ते हैं उनको। तो अब एक रेसलर आ गया जिसके जो मसल्स थे वो बहुत ज़्यादा चमक रहे थे। तो रेसलर ने बोला कि मेरे अंदर ना दस घोड़ों की शक्ति है, मतलब दस घोड़ों के अंदर जितनी एनर्जी होगी, जितनी स्ट्रेंथ होगी, जितनी ताकत होगी, तो वो सारी मेरे अंदर है और मैं तो इसको बहुत आसानी से यहाँ से हटा दूंगा। फिर जो रेसलर था, जो ग्रॉसर था, जो पुलिस मैन था और मिल्क मैन, ये चारों लोग मिलके गाय को खूब तेज़ तेज़ से मतलब जल्दी जल्दी से खींचने लगे और उससे कहने लगे तुम यहाँ से हट जाओ, हट जाओ। लेकिन जो उनकी गाय थी वो तो वहाँ से हटी नहीं। But the cow wasn't going anywhere that day. Along came the ice cream man, jingling his cart. Cool down, cool down, it can't be too hard. अब क्या हुआ कि जब गाय वहाँ से हट नहीं रही थी तो एक वो आ गया, आइसक्रीम मैन आ गया, अपनी जो कार्ट थी उसको हिलाता हुआ, मतलब जिंगल करता हुआ, मतलब बजाता हुआ। तो उसने बोला कि आराम, मतलब वो उन चारों लोगों से कहने लगा कि आराम से आराम से, ये इतना मुश्किल भी नहीं है और ये जो गाय है इसको हटाना इतना मुश्किल नहीं है। The ice cream man, the wrestler, the grocer, the policeman and the तो बच्चों यहाँ पे ना आपका थोड़ा सा पार्ट जो है वो मिसिंग है, यहाँ पे प्रिंट नहीं हो पाया शायद। तो यहाँ पे ना ये लिखा हुआ था, या फिर ये लिखा हुआ हो सकता है कि जो सारे लोग थे, ice cream man, wrestler, grocer, policeman और फिर जो मिल्क मैन था, वो सारे मिलके गाय को खींचने लगे तेज़ तेज़ से, लेकिन गाय जो थी वो वहाँ से नहीं हट रही थी। फिर क्या हुआ, फिर एक लड़का आया और उसने गाय को क्या दी खाने के लिए, ग्रास दी और वीट दिया, मतलब कि घास दी और उसको क्या दिया, वीट दिया। वीट कहते हैं गेहूं को, ठीक है। तो उसने जब उसको दे दी गाय को, तो देखते हैं आगे क्या लिखा है, and wheat and cows eat grass. फिर क्या हुआ कि जो गाय थी उसने घास खानी शुरू कर दी। He held out a sheaf of tasty green, the cow began to chew. Sheaf, तो बच्चों शेफ हम कहते हैं बंडल को। तो वो जो लड़का था उसने जो गाय थी उसको घास का पूरा बंडल दिया खाने के लिए। जो घास थी मतलब वो बहुत टेस्टी थी। गाय ने वो घास खानी शुरू कर दी, मतलब उसको चबाना शुरू कर दिया। च्यू मतलब चबाना। तो बच्चों मैं आपको बताऊं, यहाँ पे ना आपका थोड़ा सा पार्ट मिसिंग था पहले, तो उसकी वजह से ना मतलब थोड़ा फ्लो टूट गया मेरा और थोड़ा कुछ मिसिंग मिसिंग सा था, बट मैंने उसको कवर करने की पूरी कोशिश करी है। I hope मैंने जैसे कवर करा है इसको, ये ऐसे ही यहाँ पे लिखा हुआ हो सकता है। तो अब हम पढ़ते हैं क्या है फिर। He slowly led her to the side for he knew what to do. अब क्या हुआ कि जैसे जैसे जो गाय थी वो चबा रही थी, तो लड़के ने क्या करा, लड़के ने गाय को साइड में कर दिया, मतलब लड़का गाय को थोड़ा सा साइड लेके चला गया। अब गाय जब गई तो वो बीच से हट चुकी थी और वो जो रोड थी वो पूरी मतलब खाली हो गई, वहाँ से गाय जो थी वो हट चुकी थी। लड़के ने अपनी अक्लमंदी से उसने उसको गाय को कुछ खाने के लिए दिया और फिर उसको वो साइड में लेके चला गया। तो लड़के ने बड़ी अक्लमंदी से, बड़े अपनी इंटेलिजेंट पने से उसने गाय को वहाँ से हटा दिया। जो लोग इतनी मेहनत कर रहे थे, इतना उसको खींच रहे थे, उससे तो कुछ भी नहीं हो पाया, बट लड़के ने घास खिला के गाय को साइड में कर दिया। The grocer clapped, the policeman twirled his stick in joy. तो बच्चों मैंने ना आपको पहले गलती से ग्रॉसरी बोल दिया था कि वेजिटेबल मैन को कहते हैं, नहीं ग्रॉसर हम कहते हैं दुकान वाले को, मतलब वो जो दुकान होती है ना जहाँ पे चावल, गेहूँ, मतलब आटा और फिर जैसे शैम्पू वगैरह, चिप्स वगैरह, ये सारी चीज़ें मिलती हैं ना, तो उसको हम कहते हैं, वो जो दुकान होती है उस दुकान में जो इंसान बैठा हुआ होता है जो सामान बेचता है उसको हम कहते हैं ग्रॉसर, ठीक है। तो जो ग्रॉसर था उसने ताली बजाई और जो पुलिस मैन था तो पुलिस मैन के पास जो स्टिक होती है ना बच्चों, तो पुलिस मैन ने वो जो अपनी स्टिक थी उसको खुशी के अंदर घुमाया। The wrestler grinned, the ice cream man whooped at the cleverness of the boy.
ग्रिंड, तो बच्चों ग्रिंड का मतलब होता है कि क्या, आ, मतलब कि मुस्कुराना। फिर जो रेसलर था वो मुस्कुरा दिया और जो आइसक्रीम मैन था वो खुशी के मारे आवाज़ें निकालने लगा कि लड़का कितना मतलब अक्लमंद है। The milkman happily clattered his pail, being kind and loving is best for force and strength can fail. Clattered, तो बच्चों क्लैटर्ड का मतलब होता है कि किसी चीज़ को थपथपाना। पेल, पेल वो जो मिल्क मैन होता है ना, दूधिया जो होता है, उसकी जो बाल्टी होती है जिसमें वो दूध भरता है तो उसको हम कहते हैं पेल। तो जो मिल्क मैन था वो खुशी से अपनी बाल्टी को आ, मतलब ज़मीन पे बजाने लगा। तो इस स्टोरी से हमको ये पता चलता है कि हमें अपनी ताकत का यूज़ ना करते हुए हमें अपनी अच्छाई का यूज़ करना चाहिए। जैसे सारे लोग जो हैं वो अपनी ताकत का यूज़ कर रहे थे, अपनी स्ट्रेंथ का यूज़ कर रहे थे काव को हटाने के लिए, लेकिन काव जो है वो नहीं हट रही थी। लेकिन एक छोटा सा बच्चा आया जिसमें उन लोगों से ज़्यादा स्ट्रेंथ नहीं थी, वो बच्चा मतलब बहुत छोटा सा था, लेकिन उसने अपना प्यार शो करा। उसने जो गाय थी उसको घास खिलाई, उसने अपना प्यार शो करा, उसकी वजह से गाय जो थी वो हट गई थी। सो इस स्टोरी से हमको ये सीख मिलती है कि हमें अपनी स्ट्रेंथ का यूज़ ना करते हुए लोगों को या किसी भी चीज़ को बहुत प्यार से मनाने की कोशिश करनी चाहिए। हमें स्ट्रेंथ का यूज़ नहीं करना चाहिए, हमें ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करनी चाहिए। हमें अगर हमें किसी चीज़ को मनाना है या किसी इंसान को भी मनाना है तो ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करनी चाहिए, हमें हमें उसको प्यार से मनाना चाहिए। तो बच्चों आपकी ये जो स्टोरी थी ना, ये लिखी थी विद्या प्रधान ने। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगे, समझ में आई हो। तो हम इस चैप्टर के न्यू वर्ड्स देख लेते हैं। तो न्यू वर्ड्स हैं मिल्कमैन। मिल्कमैन वही जो दूध दूधिया होता है उसको कहते हैं। मूड मतलब मूड आप एक तरीके से ये समझ लो कुछ स्वभाव टाइप का। मिडल, मिडल मतलब बीच में। रिफ्यूज मतलब मना कर देना। पुलिस मैन मतलब वही पुलिस वाले जो होते हैं उनको कहते हैं। ग्रॉसर मतलब किराने वाले को। रेसलर कुश्ती लड़ने वाले को। आइसक्रीम आपको पता है। प्रेड करना मतलब मांगना या किसी से कुछ प्लीज़ प्लीज़ करना। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी और समझ में आई हो। अगर वीडियो अच्छी लगी और समझ में आई तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दें ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो डालूँ तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए।